हेलो दोस्तों, आज सभी का मेरे चैनल Bhagwati creations में बहुत बहुत स्वागत है। आज अपनी इस वीडियो में हम तस्वीर के लिए लहंगा और दुपट्टा बनाएँगे। आप इस तरीके का लहंगा किसी भी भगवान की तस्वीर पे बना सकते हैं, जैसे कि आप माँ दुर्गा की तस्वीर के लिए भी बना सकते हैं, हनुमान जी की तस्वीर के लिए भी बना सकते हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पे ये लाल रंग यूज़ किया है, आप हनुमान जी के लिए भी इस तरीके का लहंगा बना सकते हैं। और इस तरीके का लहंगा आप किसी भी तस्वीर के लिए भी बना सकते हैं। ऐसा कोई पर्टिकुलर नहीं है कि आप एक ही तरीके की तस्वीर के लिए इस तरीके का लहंगा और चुनरी बनाएँ। ये यहाँ पे लहंगा बनाया है मैंने और इसके साथ साथ यहाँ पे मैंने ये चुनरी बनाई है। इसमें ये पीस जो है इस तरीके से तस्वीर के पीछे चला जाता है और आगे से ये चुनरी आ जाती है। आप इस तरीके की चुनरी में माला भी ऐड कर सकते हैं, भगवान जी की ज्वेलरी भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि तस्वीर पे ज्वेलरी पहनाना आसान नहीं है, उन्हें आपको चिपकाना पड़ेगा। इस तरीके की यहाँ पे माला लगाकर आप अपने भगवान जी को तस्वीर पे इस तरीके से ये चुन्नी पहना सकते हैं। इससे आपकी चुन्नी भी पहनाई जाएगी और भगवान जी की ज्वेलरी भी कंप्लीट हो जाएगी। चलिए देखते हैं हम ये ड्रेस किस प्रकार से बनाने वाले हैं। लहंगा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये लाल रंग के कपड़े की पट्टी कट कर ली है। इसकी जो लंबाई रखी है मैंने वो 25 इंच रखी है और जो इसकी चौड़ाई रखी है वो मैंने साढ़े सात इंच रखी है। अब इस पट्टी पे मैं नीचे की तरफ हल्का सा अंदर की तरफ मोड़कर लेस लगा लूँगी। यहाँ आप लेस अपने हिसाब से किसी भी प्रकार की लगा सकते हैं, मोटी भी लगा सकते हैं आप लेस या पतली भी लगा सकते हैं। यहाँ पे मैं फोल्ड करके नीचे की तरफ से फोल्ड करके कुछ इस तरीके से ये एक इंच चौड़ी लेस लगा लूँगी। इस पट्टी को हम कुछ इस प्रकार से तैयार करेंगे। यहाँ पे हमें नीचे की तरफ इसे फोल्ड करके तो मैं यहाँ पे इसकी लेस लगा लूँगी और ये जो कोने हैं दोनों तरफ से ये कोने आ रहे हैं, इधर से भी और इधर से भी, इधर दोनों तरफ से मैं यहाँ पे इसको टिश्यू रिबन की मदद से लॉक कर लूँगी। इस तरीके से हमारी जो पट्टी है ये तैयार हो जाएगी। ये देखिएगा दोस्तों, मैंने यहाँ पे नीचे की तरफ से ये लेस लगा ली है और साइड से मैंने यहाँ पे ये रिबन लगा लिया है कि कोटा रिबन है, ये लगा लिया है मैंने इसको लॉक करने के लिए, जिससे ये कपड़ा निकले ना और अच्छे से ये फिनिशिंग आ जाए लहंगे में। अब हम यहाँ पे बेल्ट तैयार करेंगे इस लहंगे में। बेल्ट हमें 10 इंच की चाहिए क्योंकि जो हमारी तस्वीर है उसकी चौड़ाई 10 इंच है, तो हमें बेल्ट 10 इंच की चाहिए। अब हम यहाँ पे नीचे की तरफ प्लेट्स डालेंगे। प्लेट्स हमें इक्वल डालनी है। मैं आपको बता देती हूँ हमें किस प्रकार से करना है। पहले हम यहाँ पे नीचे की तरफ से इसको अच्छे से फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पे हमें इक्वल प्लेट्स डालनी है।
जब ये अच्छे से फोल्ड हो जाएगा तो हम यहाँ की इसकी जो प्लेट्स हैं, ये ऊपर की तरफ़ ले लेंगे और हम यहाँ पे इक्वली प्लेट्स डालेंगे। हम इस प्रकार से यहाँ पे प्लेट्स डालेंगे। ये जो ये कमर है, ये 10 इंच आए। इस तरीके से हम यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। सिलाई हमें गोलाई में नहीं लगानी है, सिलाई में लगानी है। ध्यान रखिएगा, हमें इस तरीके की इसकी शेप क्रिएट नहीं करनी है। हमें बिल्कुल सीधा ये लहंगा रखना है। इस तरीके से हम यहाँ पे प्लेट्स डाल लेते हैं। यहाँ पे मैंने ये प्लेट्स डाल ली हैं। इनको मैंने सीधा ही डाला है इस तरीके से, पर हमें इन्हें थोड़ा सा सेट करना होगा क्योंकि मैंने यहाँ पे ये बुकरम नहीं लगाई है। आप इसको अच्छे से सेट कर लीजिएगा, ये जो लेस है, इसको पहले एक सारा करके अच्छे से और यहाँ पे प्रेस कर लीजिएगा तो ये बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी। मैं आपको लास्ट में अच्छे से सेट कर कर ही दिखाऊँगी कि अच्छे से सेट होकर किस प्रकार से लगती है। ये लहंगा हमें सीधे में चाहिए क्योंकि हम ये तस्वीर वाला लहंगा बना रहे हैं। इस तरीके से आप इसको सेट कर लीजिएगा। अब यहाँ पे हमें नेफा बनाना है। नेफा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये नेट का फैब्रिक लिया है। ये एक पट्टी कट की है, इससे मैं नेफा बनाऊँगी। पहले इस पट्टी से मैं पीछे में यहाँ पे सिलाई करूँगी और फिर इस पट्टी को आगे की तरफ़ फोल्ड करके यहाँ पे मोड़ लूँगी। पहले मैं यहाँ पे इस पे सिलाई करके दिखाती हूँ आपको। यहाँ पे मैंने इस पट्टी को पीछे की तरफ़ से तो अटैच कर दिया है। अब इस पट्टी को फोल्ड करके मैं यहाँ पे आगे की तरफ़ मोड़ दूँगी इसे कुछ इस तरीके से, और इस नेफे में मैं ये वाली डोरी जो है ये डाल दूँगी। यही वाला मैंने रिबन जो है यहाँ पे लगाया था और यही रिबन में यहाँ पे इसको अंदर नाड़े की तरह यूज़ करके इसको यहाँ पे लगा लूँगी और इस तरीके से यहाँ पे सिलाई कर लूँगी। ये सिलाई आप ध्यान रखिए, जब इसका पैटर्न आएगा सिलने का, जब टाइम आएगा तो आप इसको गोलाई में ना सिल के बिल्कुल सीधा सिलिएगा, नहीं तो ये आपका लहंगा गोलाई में हो जाएगा। इसमें जो कमर बनकर आएगी ये गोलाई में आ जाएगी। यहाँ पे मैंने ये नेफा बनाकर ये जो कमर है इसको तैयार कर लिया है। ये देखिएगा मैंने यहाँ पे ये डोरी भी डाल दी है इस तरीके से। बस इसको सेट करना बाकी रह गया है, इसको हम बाद में सेट करेंगे। अब हम यहाँ पे ऊपर की तरफ़ के लिए दुपट्टा बनाएँगे। दुपट्टा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये प्लेन रेड कलर का कपड़ा लिया है। इसकी जो चौड़ाई रखी है वो मैंने 11 इंच रखी है। एक तरीके से देखा जाए ये जो पट्टी है इसको लंबा करेंगे तो इसकी जो चौड़ाई है वो तो मैंने यहाँ पे छः इंच रखी है और जो मैंने यहाँ पे इसकी लंबाई रखी है वो मैंने यहाँ पे इसकी लंबाई 11 इंच रखी है। आधा आधा इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है। मुझे पाँच इंच का रखना था चौड़ाई में तो मैंने छः इंच का रखा है और लंबाई में मुझे ये दस इंच का रखना था तो मैंने यहाँ पे इसको ग्यारह इंच का रखा है क्योंकि हम यहाँ पे जो लेस लगाएँगे तो वो लेस हम इस तरीके से इस कपड़े को आधा इंच अंदर की तरफ़ से फोल्ड कर कर चारों तरफ़ से फिर इसके ऊपर हम वो लेस सेट करेंगे। इसके साथ ही साथ मैंने यहाँ पे ये दो पीस और कट करे हैं। ये साइड में इस तरीके से लगेंगे। इन पीसेस की जो लंबाई रखी है, वो मैंने साढ़े सात इंच रखी है और जो इनकी चौड़ाई रखी है, वो मैंने यहाँ पे चार इंच रखी है। ये दोनों पीस सेम नाप के हैं। इन पीसेस को भी मैंने थोड़ा थोड़ा बढ़ाकर रखा है। लंबाई में मैंने आधा इंच बढ़ाया है और चौड़ाई में मैंने एक इंच बढ़ाया है, क्योंकि मैं यहाँ पे जो लेस लगाऊँगी, वो कुछ इस तरीके से फोल्ड कर कर, इसको अंदर की तरफ़ से फोल्ड कर कर तब लगाऊँगी। ऐसी मैं यहाँ पे ये नीचे की तरफ़ की जो लेस लगाऊँगी, वो भी मैं यहाँ पे अंदर की तरफ़ को फोल्ड कर कर इस तरीके से लगाऊँगी। नीचे की तरफ़ मैं इसमें ये चौड़ी वाली लेस ही लगाऊँगी और यहाँ पे इन दोनों किनारों पे मैं ये पतली वाली लेस लगाऊँगी। ये आधा इंच चौड़ी लेस है। इस तरीके से करके ये लेस लगा लूँगी इन दोनों कोनों पर और नीचे की तरफ़ वो चौड़ी वाली लेस आ जाएगी मेरे यहाँ पे। इस तरीके से ये दोनों साइड के जो दुपट्टे हैं ये तैयार हो जाएँगे। सेम तरीके से मैं यहाँ पर भी फोल्ड करूँगी आधा आधा इंच लगभग और चारों तरफ़ मैं इस तरीके से ये गोल्डन वाली लेस फोल्ड कर कर लगा लूँगी। इस तरीके से ये कोनों पर हम कुछ इस तरीके से फोल्ड करेंगे इस लेस को। इस तरीके से यहाँ पे नोक देंगे। ये नोक हम इधर की तरफ़ देंगे, मैं आपको यहीं पे बता रही हूँ, पर ये नोक हम इधर की तरफ़ लगाएँगे इस तरीके से बनाकर। इस तरीके से हम यहाँ पे ये वाली लेस चारों तरफ़ लगा लेंगे। इस तरीके से हम ये अपने ये तीनों पीस तैयार कर कर मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके से ये तैयार होंगे। यहाँ पे दोस्तों मैंने इन तीनों पीसेस को रेडी कर लिया है।
सबसे पहले ये जो बड़ा पीस है, इसमें देखिएगा मैंने यहाँ पे चारों तरफ़ ये लेस लगा ली है। साथ ही साथ मैंने यहाँ पे थोड़ा सा कपड़ा, ये फोल्ड करा हुआ कपड़ा छोड़ा है, जो मैंने ऊपर की तरफ़ को ये मोड़ा था लेस लगाने के लिए तो यहाँ पे मैंने ये थोड़ा सा छोड़ा है, जिससे ये पाइपिंग का एक लुक आ रहा है। इसके बाद मैंने ये दोनों चुन्नी के पीस जो हैं, ये भी रेडी कर लिए हैं। आप इसमें देख सकते हैं, नीचे मैंने यहाँ पे ये मोटी वाली लेस लगाई है, जो मैंने यहाँ लगाई थी, और ये दोनों कोनों पे, इन दोनों किनारों पे मैंने ये बारीक वाली लेस लगाई है। इसका लुक हम कुछ इस तरीके से रखेंगे, पर हम यहाँ पे कुछ इस तरीके से चुन्नट डाल लेंगे, जिस तरीके से ये वी शेप में आ जाएगी। और यहाँ पे हम पीछे की तरफ़ से थोड़ा थोड़ा लेकर पीछे की तरफ़ से इसको अटैच कर लेंगे। आप इस पे प्रेस कर लीजिएगा, ये अच्छे से सेट हो जाएगा। और यहाँ पे इस तरीके से इन दोनों जगहों पे सिलाई लगा दीजिएगा तो ये बिल्कुल चुन्नी की शेप में आ जाएगा। ये देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे मैंने इन दोनों चुन्नियों को इस पीस में अटैच कर दिया है। साथ ही साथ मैंने इनको अटैच करते समय ये ध्यान रखा है कि यहाँ पे ये थोड़ी सी जो दूरी है, ये छोड़ दी जाए। लगभग आधा इंच की है ये दूरी। और यहाँ से मैंने इनको दो इंच का रखा है और यहाँ से ही मैंने इनको तीन इंच का रखा है। ये जो दुपट्टे की हमने ये पट्टियाँ ली हैं, इस तरीके से ये हमारा फ़ोटो के ऊपर ये पट्टियाँ आ जाएँगी। ये हिस्सा फ़ोटो के आगे की तरफ़ आ जाएगा और ये हिस्सा फ़ोटो के पीछे की तरफ़ आ जाएगा। इस तरीके की चुन्नी बनाने में आपको यहाँ पे डोरी की भी ज़रूरत नहीं होगी दोस्तों। अगर आप फिर भी चाहते हैं यहाँ पे इसमें डोरी लगाना तो आप इन दोनों कोनों से डोरी को लगा सकते हैं।
इस तरीके से हमारी ये तस्वीर के लिए पोशाक बनकर तैयार हो चुकी है। आशा करती हूँ आपको ये पोशाक पसंद आई होगी। अगर आपको ये पोशाक पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। और वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।